आइए शुरू करते हैं आज की क्लास Hindi, hindi pedagogy. क्लास शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि लाइव आने पे आप लोग के पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए, और अपने अपने ग्रुपों में शेयर भी कर दीजिए। आज के क्लास का पहला प्रश्न, भाषा सीखने का उद्देश्य है। प्रश्न में पूछा कि भाषा सीखने का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर पाना। दूसरा ऑप्शन दिया है आदेश निर्देश दे पाना और सुन पाना, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन दिया है दूसरों की बातों को समझ पाना, ये भी गलत है। चौथा ऑप्शन दिया अपने मन की बात कह पाना, ये भी गलत है। इसका पहला ऑप्शन सही है, प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर पाना। दूसरा प्रश्न, बच्चों के भाषीय विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यह विचार किसका है? पहला ऑप्शन पियाजे, दूसरा ऑप्शन स्किनर, तीसरा ऑप्शन चामस्की, चौथा ऑप्शन वाइगोत्स्की। प्रश्न में दिया है कि बच्चों के भाषीय विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यह विचार किसका है? तो यह विचार वाइगोत्स्की का है। तीसरा प्रश्न, विद्यार्थियों का भाषीय विकास समग्रता से हो सके इसके लिए सबसे उपयुक्त अनुशंसा होगी। प्रश्न में पूछा हमसे कि विद्यार्थियों का भाषीय विकास समग्रता से हो सके इसके लिए सबसे उपयुक्त अनुशंसा होगी। पहला ऑप्शन शब्दकोश एवं विश्वकोश के प्रयोग की, ये तो ऑप्शन गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया है भाषा का भाषा प्रयोग के विविध अवसरों की, ये भी गलत है। दूसरा तीसरा ऑप्शन दिया है सतत एवं व्यापक आकलन की, ये भी गलत है। चौथा ऑप्शन दिया है सर्वोत्कृष्ट पाठ्य पुस्तकों की, तो इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा, सतत एवं व्यापक आकलन की। चौथा प्रश्न, लिखित भाषा का प्रयोग, लिखित भाषा का प्रयोग होता है। पहला प्रश्न, पहला ऑप्शन केवल प्रतिवेदन लेखन के लिए किया जाता है, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया है कार्यालयी कार्यों के लिए ही किया जाता है, ये भी गलत है। चौ-, तीसरा ऑप्शन दिया है अपनी अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है। चौथा ऑप्शन दिया है केवल साहित्य सृजन के लिए किया जाता है, ये भी गलत है। इसलिए इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा, अपनी अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है।
पांचवा प्रश्न, भाषा की कक्षा में भाषीय खेलों का आयोजन मुख्यतः। प्रश्न में हमसे पूछा है कि भाषा की कक्षा में भाषीय खेलों का आयोजन मुख्यतः। पहला ऑप्शन, भाषा सीखने की प्रक्रिया में स्वाभाविकता लाता है। दूसरा ऑप्शन, आकलन का काम करता है, ये तो गलत है। तीसरा ऑप्शन, रोचकता और जोश लाता है। तीसरा ऑप्शन, अध्यापक के काम को सरल बनाता है, ये भी गलत है। इसलिए तीसरा ऑप्शन सही होगा। भाषा की कक्षा में भाषिक खेलों का आयोजन रोचकता और जोश लाता है, इसलिए इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा। छठवां प्रश्न, कविता कहानियों पर चर्चा करने एवं प्रश्न पूछने का उद्देश्य होता है। पहला ऑप्शन, भाषा की विभिन्न छटाओं का अनुभव कराना, ये तो गलत है। तीसरा, दूसरा ऑप्शन है कल्पनाशीलता का पोषण करना मात्र, ये भी गलत है। तीसरा ऑप्शन, भाषा सीखने का आकलन मात्र, ये भी गलत है। चौथा ऑप्शन दे दिया है साहित्य के प्रति बच्चों के रुचि जागृत करना, इसका दूसरा ऑप्शन सही होगा, कल्पनाशीलता का पोषण करना मात्र। सातवां प्रश्न, भाषा का अस्तित्व एवं विकास खाली स्थान के बाहर नहीं हो सकता। प्रश्न में हमसे पूछा है कि भाषा का अस्तित्व एवं विकास खाली स्थान के बाहर नहीं हो सकता। पहला ऑप्शन परिवार, दूसरा ऑप्शन साहित्य, तीसरा ऑप्शन समाज, चौथा ऑप्शन विद्यालय। तो इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा, समाज। आठवां प्रश्न, किसी समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के अनुकूल है? पहला ऑप्शन, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में मदद करता है। दूसरा ऑप्शन है बच्चे अनुभवों के आधार पर भाषा के नियम नहीं बना पाते। तीसरा ऑप्शन दिया है भाषा विद्यालय में रहकर अर्जित की जाती है। चौथा ऑप्शन है व्याकरण के नियमों का ज्ञान भाषा विकास की गति त्वरित करता है। तो इसका दूसरा ऑप्शन सही होगा, बच्चे अपने अनुभव के आधार पर भाषा के नियम नहीं बना पाते। नौवां प्रश्न, प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? प्रश्न में हमसे पूछा प्राथमिक स्तर, प्राथमिक स्तर मतलब कक्षा एक से पाँच। प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है?
पहला ऑप्शन, सतत रूप से की जाने वाली टिप्पणियां एवं अनवरत अभ्यास भाषा सीखने में रुचि उत्पन्न करते हैं, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया है, बच्चे समृद्ध भाषीय परिवेश में सहज रूप से स्वतः भाषा में सुधार कर सकते हैं, ये भी गलत है। तीसरा ऑप्शन है, बच्चों की भाषीय संकल्पनाओं और विद्यालय में भाषाई परिवेश विरोधाभासी भाषा सीखने में मदद करता है, ये भी गलत है। चौथा ऑप्शन दिया है, बच्चे भाषा और भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं का ज्ञान विद्यालय में ही अर्जित करते हैं, ये ऑप्शन सही है, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन सही होगा। प्राथमिक स्तर की कक्षा में भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चों का नामांकन हुआ है। ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा बच्चों की भाषीय विकास के संदर्भ में प्रश्न में हमसे पूछा प्राथमिक स्तर पर कक्षा में भिन्न भिन्न प्रांतों के अलग अलग भाषा बोलने वाले बच्चों का नामांकन हुआ है। ऐसी स्थिति में भाषा की कक्षा में बच्चों की भाषीय विकास के संदर्भ में पहला ऑप्शन जटिल चुनौती के रूप में सामने आती है। दूसरा ऑप्शन अवरोध ही प्रस्तुत करती है, ये भी गलत है। दूसरा ऑप्शन तीसरा ऑप्शन दिया है बहुत बड़ी समस्या बन जाती है, ये भी गलत है। चौथा ऑप्शन दिया अनमोल संसाधन के रूप में कार्य करती है, ये भी गलत है। इसलिए पहला ऑप्शन सही होगा, जटिल चुनौती के रूप में सामने आती है। ग्यारहवां प्रश्न, पहली कक्षा की भाषा अध्यापिका अपने एक विद्यार्थी की भाषीय विकास के संदर्भ में चिंतित है क्योंकि पहला ऑप्शन विद्यार्थी पठन पाठन में रुचि प्रदर्शित नहीं करता, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया है विद्यार्थी को घर पर बात करने के लिए बहुत कम अवसर मिलते हैं। तीसरा ऑप्शन विद्यार्थी के माता पिता की मातृभाषा अलग है। चौथा ऑप्शन दिया विद्यार्थी अपने साथियों से बहुत झगड़ता है, ये गलत है। इसलिए पहला ऑप्शन सही होगा, विद्यार्थी पठन पाठन में रुचि प्रदर्शित नहीं करता। बारहवां प्रश्न, बच्चों के बोलना सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? प्रश्न में हमसे पूछा है कि बच्चों के बोलना सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। पहला ऑप्शन सभी बच्चों की बोलना सीखने की गति एक समान होती है, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया है बड़े परिवार के बच्चों की बोलना सीखने की गति तेज होती है, ये भी गलत है। तीसरा ऑप्शन है निर्धन परिवार से आए बच्चों की बोलने सीखने की गति धीमी होती है, ये भी गलत है।
चौथा ऑप्शन दिया कहने सुनने के अधिक से अधिक अवसर मिलने पर बच्चे बोलना सरलता से सीखते हैं, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन सही होगा। तेरहवां प्रश्न, विद्यालय कक्षा में समृद्ध भाषीय परिवेश से तात्पर्य है। पहला ऑप्शन मुख्य धारा की भाषा सुनने के अधिक से अधिक अवसर। दूसरा ऑप्शन बोल बोलने सुनने पढ़ने लिखने के अधिक से अधिक अवसर। तीसरा ऑप्शन एक से अधिक भाषाओं के शब्दकोश की उपलब्धता। चौथा ऑप्शन अध्यापक को एक से अधिक भाषाओं की जानकारी। तो इसका दूसरा ऑप्शन सही होगा। चौदहवां प्रश्न, अपने विद्यार्थियों के भाषा संबंधित क्रमिक विकास का आकलन करने के लिए आपकी निर्भरता मुख्य रूप से किस पर है? पहला ऑप्शन पोर्टफोलियो के अवलोकन पर, दूसरा ऑप्शन दिया है मौखिक कार्य करवाने पर, ये तो गलत है। तीसरा ऑप्शन दिया है गृह कार्य की उत्तर पुस्तिकाओं के अवलोकन पर, चौथा ऑप्शन दिया है कक्षा कार्य के अवलोकन पर। तो इसका पहला ऑप्शन सही होगा, पोर्टफोलियो के अवलोकन पर। पंद्रहवां प्रश्न हमारे क्लास का अंतिम प्रश्न है। आपके विद्यार्थी पाठ में आए नवीन अपरिचित शब्दों के अर्थ जान सकें, इसके लिए आप पाठ के अंत में दिए गए शब्दांश देखने के लिए कहेंगी, ये तो गलत है। दूसरा ऑप्शन दिया शब्दकोश देखना सिखाएंगी, ये भी गलत है। तीसरा ऑप्शन दिया है शब्द का अर्थ लिखकर बताएंगी। चौथा ऑप्शन दिया पाठ के संदर्भ में अर्थ समझने की स्थिति पैदा करेंगी, ये भी गलत है। इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा। तो आज का क्लास कैसा लगा सभी लोग लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।